सो गाइस आज की वीडियो में हम सभी लोग बात करने वाले हैं कैसे pc build के बारे में, जो कि आप सभी लोग करंटली 20,000 की प्राइस रेंज के अंदर रहते हुए बना सकते हो। एंड भाई जैसे कि आपको पता है भाई सिचुएशन के हिसाब से यहाँ पर जैसी सिचुएशन चल रही है उसके हिसाब से आपके जो pc कंपोनेंट के प्राइसेस हैं वो बहुत ज़्यादा अप भी गए हैं और कई प्राइसेस भाई डाउन भी गए हैं। तो इस वक्त भाई कौन सा pc 20,000 के अंदर, अंदर बन सकता है जिसमें हम gaming भी कर पाएँ, थोड़ी बहुत हमारा प्रोजेक्ट वर्क भी कर पाएँ, जैसे कि थोड़ी बहुत वीडियो एडिटिंग होगी लाइट वेट, एंड भाई gaming भी हम सब लोग अच्छी खासी कर पाएँ, या जाने या जैसे कि आपको पता है भाई कम से कम gta5 तो भाई उस pc में चली जानी चाहिए। तो बात करेंगे भाई 20,000 के अंदर ऐसे pc के बारे में। अगर आप सभी लोग भी इंटरेस्टेड हो इस build में तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। मेरा नाम है परवेश, आप देख रहे हो Victor Parvesh gaming. So let's do it. तो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं हमारे सबसे पहले कंपोनेंट से, जो कि है भाई हमारा MOTHERBOARD. तो जो MOTHERBOARD हम इस pc build में यूज करने वाले हैं उस MOTHERBOARD का नाम है भाई गीगाबाइट की तरफ से आने वाला A three twenty M S two H motherboard, जो कि भाई मैं करंटली यहाँ पर अपने pc में यूज भी कर रहा हूँ। एंड भाई वन ऑफ द बहुत ज़्यादा चीपेस्ट MOTHERBOARD है। अगर आप भाई चीपेस्ट MOTHERBOARD चाहते हो ए एम फोर सॉकेट वाला जिसमें राइजन के सभी PROCESSOR चल जाएँ, तो भाई ये MOTHERBOARD सबसे ज़्यादा चीपेस्ट है। एंड भाई एक बेसिक सा MOTHERBOARD है, इसमें आपको कुछ भी ज़्यादा खतरनाक चीज़ें नहीं मिलती, वी RAM आपको इतनी अच्छी नहीं मिलती, बट जो भी भाई बेसिक फीचर होने चाहिए वो सभी फीचर इस MOTHERBOARD में हैं। एंड भाई लोग बात करें इस MOTHERBOARD के सॉकेट के बारे में, इस MOTHERBOARD में मिलता है हमें ए एम फोर वाला सॉकेट है। एंड भाई अगर आप सभी लोग इस MOTHERBOARD के बायोस को अपग्रेडेड पाते हो, यानी कि जब आप MOTHERBOARD बाय करते हो तो आपको भाई अपग्रेडेड बायो बायोस वाला मिलता है, यानी कि बायोस पहले से अपग्रेड मिलते हैं, जो कि भाई I think F four graphic F four वाले बायोस हैं। अगर आपको वो अपग्रेडेड मिलते हैं तो भाई यहाँ पर जो राइजन 3000 सीरीज होगी वो भी आपके यहाँ पर MOTHERBOARD में चल जाएगी, यानी कि चाहे आप राइजन 3 3200 चलाना चाहो या 3600, सभी PROCESSOR यहाँ पर चल जाएंगे अगर आपको भाई बायोस अपडेटेड मिलते हैं। तो बात करें इस MOTHERBOARD के प्राइस के बारे में, तो करंटली अमेजोन पर आप सभी लोगों को 4400 का ये MOTHERBOARD मिलता है। एंड भाई अगर आप सब लोग थोड़ा बहुत ऑफलाइन सर्च करोगे या फिर कोई और थोड़ी बहुत सर्चिंग करोगे, या फिर अगर आप थोड़ा बहुत इसका प्राइस कम होने की वेट करोगे तो भाई 4000 या फिर 4100 के प्राइस रेंज में आप सभी लोगों को ये MOTHERBOARD मिल जाएगा। जब मैंने परचेज किया था तब तो भाई इसकी 4000 कीमत चल रही थी। सो गाइस अब बात कर लें इस pc build के सबसे ज़्यादा मेन कंपोनेंट के बारे में, जी हाँ, जिसका नाम है PROCESSOR. सो जो PROCESSOR इस build में हम यूज करने वाले हैं भाई उस PROCESSOR का नाम है राइजन 3 3200G। अब भाई जिनको इस PROCESSOR के बारे में पता है वो तो बहुत अच्छे हैं, बट जिनको नहीं पता वो मैं बता दूं भाई ये PROCESSOR आता है हमारा वेगा ग्राफिक्स के साथ, यानी कि इस build में हमें कोई भी ग्राफिक कार्ड की जरूरत नहीं पड़ेगी, because हम भाई इनबिल्ट ग्राफिक्स यूज करने वाले हैं जो कि भाई वेगा 8 हैं, जो कि बहुत ज़्यादा खतरनाक ग्राफिक्स हैं। अगर आप भाई जी टी सेवन टेन लेते हो जो कि भाई बेसिक सा ग्राफिक कार्ड है, उससे भी भाई थोड़ा लेवल ऊपर के आपको इसके ग्राफिक्स मिल जाते हैं, तो आप सभी लोग हिसाब लगा सकते हो कि कितने अच्छे ग्राफिक्स हमें ऑफर करते हैं। सो गाइस इसके जो इनबिल्ट ग्राफिक्स हैं वो gta5 को आराम से मीडियम टू हाई सेटिंग में चला सकते हैं।
एंड हमें इस PROCESSOR में देखने के लिए मिल जाते हैं चार कोर्स एंड चार थ्रेड्स। 65 वोल्ट की इसकी डीडीपी है एंड ये एक अनलॉक चिप है, यानी कि इसको आप फर्दर पुश भी कर सकते हो अगर आप सभी लोग ओवरक्लॉक करना चाहो तो। ओवरऑल देखा जाए तो PROCESSOR बहुत ज़्यादा अच्छा है। एंड भाई बात करें इस PROCESSOR के प्राइस के बारे में तो eight thousand to eighty five hundred के रुपीज़ के प्राइस रेंज में आप सभी लोग को ये PROCESSOR मिल जाता है, यानी कि आठ हज़ार से लेकर एटी फाइव हंड्रेड के अंदर अंदर आप इस PROCESSOR को परचेज कर सकते हो, जो कि भाई ग्राफिक्स कार्ड के साथ आता है। एक तरह से अगर आप थोड़ा सा लगाकर चलो तो ग्राफिक्स में मिल जाते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। बात करें दोस्तों हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट के बारे में जो कि हमारी RAM. तो RAM जो हम यूज करने वाले हैं वो है भाई कोर्सर वेंजेंस की तरफ से आने वाली L P X eight G B वाली किट, जो कि भाई एक जीबी RAM की एक स्टिक है, क्योंकि जो हमारा भाई MOTHERBOARD है वो दो स्टिक को सपोर्ट करता है। तो अगर आप बाद में एट जीबी और लगाकर सिक्सटीन जीबी करना चाहो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, इसलिए भाई हम यूज करने वाले हैं एट जीबी वाली RAM स्टिक। भाई थ्री थाउजेंड मेगाहर्ट्ज़ पर आप सभी लोग इस RAM को आराम से चला सकते हो, बिल्कुल आराम से। एंड भाई ये RAM बहुत one of the best RAM है अगर आप परचेज करना चाहते हो। एंड भाई एट जीबी RAM हमारे build के लिए बहुत है, सभी गेम्स आपकी चल जाएंगी। एंड भाई जो प्राइस है इस RAM का वो है भाई थर्टी एट हंड्रेड रुपीज़, आपको थर्टी फाइव हंड्रेड में भी मिल जाएगा अगर आप भाई लोकल मार्केट में थोड़ा बहुत सर्च करते हो। बाकी ऑनलाइन भाई अमेज़न में इसकी प्राइस है thirty eight hundred rupees. So guys बात करें हमारे नेक्स्ट कंपोनेंट के बारे में, वो हमारी HARD DISK. तो इसमें हम कोई भी एसएसडी यूज नहीं करेंगे बिकॉज हम बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड बजट पर हैं। बट एंड में आपको एक अल्टरनेटिव भी बताऊंगा, तो एंड एंड तक वीडियो को देखते रहना। तो जो HARD DISK हम यूज़ करने वाले हैं वो भाई सी गेट की तरफ से आने वाली, या फिर आप कोई भी ले सकते हो पाँच सौ जीबी वाली HARD DISK, जो कि हमें मिल जाती है भाई सिक्सटीन हंड्रेड की प्राइस रेंज पे। तो भाई पाँच सौ जीबी तो स्टैंडर्ड है बिकॉज गेम्स का साइज बहुत ज़्यादा है, तो पाँच सौ जीबी तो कम से कम आपको लेनी चाहिए। तो हम ज़्यादा नहीं ले पा रहे बिकॉज भाई यहाँ पर आपको पता है लिमिटेड बजट है, बीस हज़ार की रेंज पर pc बनाना है, तो इसीलिए आपको पाँच सौ जीबी RAM वाली पाँच सौ जीबी वाली HARD DISK यूज़ करनी पड़ेगी। सो गाइस अब तो रह गया हमारा लास्ट चीज़ जो कि है भाई हमारा कैबिनेट, जो कि भाई विद पावर सप्लाई आना चाहिए बिकॉज हमने अभी तक पावर सप्लाई भी नहीं ली है। तो भाई मैं कहता हूँ आप सब लोग आर जी बी कैबिनेट के साथ ना ही जाओ तो अच्छा है, आप कोई सिंपल सा बेसिक सा कैबिनेट ले लो। तो भाई मैं आपको ये सजेशन दूंगा कि आप सभी लोग क्या करो, आप सभी लोग जो भाई पावर सप्लाई होगी वो यूज़ करो भाई थर्मल टेक से आने वाली पच्चीस सौ रुपये वाली पावर सप्लाई, जो कि भाई फोर फिफ्टी वोल्ट वाली है। तो भाई अगर आप ये पावर सप्लाई यूज़ करोगे तो आप थोड़ा बहुत फ्यूचर प्रूफ भी रहोगे। एंड भाई ये पावर सप्लाई आपके सभी कंपोनेंट्स को आराम से पावर दे देगी एंड आप सभी लोग यूज़ कर सकते हो बहुत ही अच्छे तरीके से अपने pc build में। तो भाई अच्छी खासी पावर सप्लाई है, ये तो आप परचेज कर ही लेना। साथ ही साथ जो कैबिनेट की बात रहेगी तो भाई कैबिनेट आपको कौन सा परचेज करना है, बहुत ही सिंपल वाला जो कि भाई हज़ार पंद्रह सौ का आ जाता है वो परचेज कर लेना, बिकॉज कैबिनेट में आपकी कोई परफॉर्मेंस का फर्क तो नहीं पड़ने वाला, उसके अंदर तो आपने कंपोनेंट ही डालने हैं, बस थोड़ा बहुत एयर फ्लो अच्छा हो तो आप कैबिनेट परचेज कर सकते हो। तो भाई यहाँ पर जो पावर सप्लाई को मिलाकर हमारा pc का जो प्राइस बनता है वो भाई 18 से लेकर 19,000 के बीच में पड़ता है। तो आपके पास हज़ार रुपये हैं जो कि आप भाई अपने कैबिनेट के लिए परचेज कर सकते हो। तो आप भाई कैबिनेट आराम से इसको परचेज कर लेना। तो यहाँ पर मैंने बताया था आपको अल्टरनेटिव जो कि था एसएसडी। तो मैं यहाँ पर आपको ये कहना चाहता हूँ अगर आप भाई HARD DISK के साथ थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर कर अपनी परफॉर्मेंस के साथ थोड़ा सा बढ़ाव करना चाहते हो, उनकी परफॉर्मेंस अच्छी चाहते हो, तो आप भाई HARD DISK को थोड़ा सा कम कर सकते हो, अपनी एसएसडी ले सकते हो, या फिर भाई आप HARD DISK बिल्कुल ही एलिमिनेट कर दो, टू फिफ्टी जीबी की एस एस डी ले लो अगर आपको भाई इतने ज़्यादा स्पेस नहीं चाहिए, सिर्फ और सिर्फ आपने एक दो गेम्स रखनी है, गेम वो अपना विंडो चलानी है। बट मैं सजेशन नहीं दूंगा, अगर आप चाहते हो भाई पाँच सौ जी बी की HARD DISK रखो, बाद में पैसे होंगे तो एस एस डी ले लेना। तो भाई सब कुछ मिलाकर हमें यहाँ पर 20,000 का पड़ जाता है pc. एंड ये pc कोई भी गेम को अच्छे तरीके से चला सकता है। gta5 को वेरी हाई में या फिर हाई सेटिंग में सेवन ट्वेंटी पी में pc आराम से हैंडल कर देगा। एंड आप सभी लोग इसमें gaming बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हो। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग को सारा pc build समझ आ गया होगा। बेंचमार्क क्या दिखाऊंगा भाई, मैंने कौन सा बनाया है मैंने आपको दूसरी तरफ बताया है, बट जो भी भाई बताया सही बताया। अगर आप परचेज करोगे तो आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, गेम्स यहाँ पर आपकी चल जाएंगी। तो मैं मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।